धन की देवी माँ लक्ष्मी जब प्रसन्न हो जाएं तो जीवन में चमत्कारिक लाभ देती हैं। आकस्मिक रूप से जीवन एकदम से बदल जाता है। तो लक्ष्मी जो माँ हैं उनका समुद्र मंथन से उत्पत्ति हुआ है। लक्ष्य का अर्थ है उद्देश्य प्राप्त करना। उद्देश्य यानी आपके जो इच्छाएं हैं, आप क्या चाहते हैं, और लक्ष्मी मंत्र का जप करने से उद्देश्य को जानने और उसकी पूर्ति के लिए आप ये मंत्र जपते हैं। देखिए, माँ लक्ष्मी के शरण में आने से धन तो आता ही है, साथ ही माँ लक्ष्मी सौभाग्य, सुख, समृद्धि और सौंदर्य भी लाती हैं अपने साथ। तो माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जब आप जप करें, अगर आप नियम से जप करना चाहते हैं, 108 बार जप करना चाहते हैं, तब कमल गट्टे की माला या स्फटिक की माला से जप करें तो आपको उसकी ज़्यादा बेनिफिट मिलते हैं। वैसे आप यूं ही चाहते हैं 5 बार जप करना तो उंगलियों में भी कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी को जब आप पूजा करते हैं ना, तो उन्हें श्रृंगार बहुत पसंद है, क्योंकि वो कहते हैं ना महिलाएं लक्ष्मी हैं। क्या हैं महिलाएं? सोलह श्रृंगार करती हैं। उसी तरह माँ लक्ष्मी हमेशा उन्हें सजा कर रखिए या उनको रहना पसंद है। तो माँ जो लक्ष्मी है, भगवान विष्णु की गतिशील ऊर्जा है, धन, संपदा, शांति, समृद्धि की देवी हैं। और ऐसा भी माना जाता है कि वह धन की कमी के कारण उत्पन्न सभी दुखों को दूर करती हैं। माँ लक्ष्मी की हथेलियां हमेशा खुली रहती हैं और उससे धन वर्षा हो रही है, जो धन, सुख, समृद्धि और प्रचुरता का प्रतीक माना जाता है। माँ लक्ष्मी के जब आप मंत्र जप करते हैं तो व्यक्ति को धन, संपदा, समृद्धि, सौंदर्य, अच्छा स्वास्थ्य भी मिलता है। और नियमित रूप से अगर मंत्र जप करें तो धन की कमी कभी नहीं होती। नौकरी में पदोन्नति पाने के लिए भी मंत्र जप कर सकते हैं, व्यवसाय बढ़ाने के लिए भी कर सकते हैं और नए ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए भी कर सकते हैं। तो शक्तिशाली मंत्र अगर आप इसका नियमित रूप से जप करें तो स्पंदन ऊर्जा उत्पादित होगी, जो एक ऊर्जा क्षेत्र का निर्माण करके आपका भाग्य को मजबूत करेगी। तो माँ लक्ष्मी को मनाना बहुत ही सरल है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आइए जानते हैं उनके मंत्र को और आप भी हमारे साथ बोलिए। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं त्रिभुवन महालक्ष्मी अस्माकं दारिद्र्य नाशय प्रचुर धन देहि देहि क्लीं ह्रीं श्रीं ओम। एक बार फिर से बोले, ओम श्रीं ह्रीं क्लीं त्रिभुवन महालक्ष्मी अस्माकं दारिद्र्य नाशय प्रचुर धन देहि देहि क्लीं ह्रीं श्रीं ओम। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं त्रिभुवन महालक्ष्मी अस्माकं दारिद्र्य नाशय प्रचुर धन देहि देहि क्लीं ह्रीं श्रीं ओम।
तो ये मंत्र धन की बारिश कराता है। इस मंत्र का जप कब करेंगे? कभी भी आप सुबह स्नान करके भी कर सकते हैं और रात में सोने के पहले भी ये मंत्र जप कर सकते हैं, लेकिन कम से कम पाँच बार। ज़्यादा से ज़्यादा आपकी इच्छा पर है। पर जब मंत्र जप करें तब बिल्कुल एकदम शांत रहें और भगवान से अपने दिल की प्रार्थना जरूर उनसे कहें। हर हर महादेव।